नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम cpct exam july 2023 के लिए कंप्यूटर से संबंधित एक इंपोर्टेंट टॉपिक को समझने वाले हैं। आज का हमारा टॉपिक है कंप्यूटर नेटवर्क। cpct के एग्जाम में कुछ क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क से भी पूछे जाते हैं, तो आज की इस एक वीडियो में हम कंप्यूटर नेटवर्क से संबंधित कई प्रकार के इंपोर्टेंट टॉपिक को कवर करेंगे। अभी तक हमारे चैनल पर आपको जो वीडियोस प्रोवाइड की जाती थी उन वीडियोस में हमने मिक्स टॉपिक के क्वेश्चंस को समझा है, लेकिन अब आपके पेपर का समय नजदीक आ गया है तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको एक एक टॉपिक का अलग अलग सेपरेट वीडियो प्रोवाइड किया जा रहा है, जिससे आपके जो इंपोर्टेंट टॉपिक हैं उनका आप कंप्लीट रिवीजन कर सकें। सबसे पहले हमने एक एमएस वर्ड का कंप्लीट वीडियो अपलोड किया है, जिससे आप एक वीडियो के माध्यम से पूरा एमएस वर्ड तैयार कर सकते हैं। दूसरा वीडियो हमने प्रिंटर टॉपिक पर अपलोड किया है, उस वीडियो के माध्यम से आप एक ही वीडियो में प्रिंटर से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम कंप्यूटर नेटवर्क टॉपिक से संबंधित कई प्रकार के इंपोर्टेंट क्वेश्चन को तैयार करने वाले हैं। इस एक वीडियो के माध्यम से आपके कंप्यूटर नेटवर्क टॉपिक से कई क्वेश्चन तैयार होने वाले हैं, क्योंकि आपके पेपर में cpct का जो एग्जाम होगा उसमें आपको कई क्वेश्चन कंप्यूटर नेटवर्क से भी मिलेंगे, तो आज की वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाली है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का। समझते हैं कंप्यूटर नेटवर्क क्या है, कंप्यूटर नेटवर्क कितने प्रकार के होते हैं, नेटवर्क के कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, टोपोलॉजी क्या होती है, प्रोटोकॉल क्या होते हैं, कम्युनिकेशन के मोड कौन-कौन से होते हैं। इस प्रकार के कई टॉपिक को आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं। सबसे पहले हम समझने वाले हैं कंप्यूटर नेटवर्क होता क्या है। देखते हैं नेटवर्क होता क्या है। यहां पर हमने कंप्यूटर नेटवर्क को समझने के लिए एक छोटी सी डेफिनेशन लिखी है और एक डायग्राम के माध्यम से भी हम इसे समझने वाले हैं। सबसे पहले हम कंप्यूटर नेटवर्क होता क्या है यह समझेंगे। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? दो या दो से अधिक कंप्यूटर्स या डिवाइसेस के कलेक्शन को कंप्यूटर नेटवर्क कहा जाता है। नेटवर्क का उपयोग इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करने के लिए किया जाता है। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? दो या दो से अधिक कंप्यूटर या डिवाइसेस के कलेक्शन को, ग्रुप को कंप्यूटर नेटवर्क कहा जाता है और कंप्यूटर नेटवर्क का उपयोग इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करने के लिए किया जाता है।
नेटवर्क क्या होता है? नेटवर्क नेटवर्क मतलब collection of multiple objects, collection of multiple devices. Computer network कहलाता है जब कई कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ दिया जाता है, कई प्रकार की डिवाइसेस को आपस में जोड़ दिया जाता है, तो एक कंप्यूटर नेटवर्क क्रिएट हो जाता है। और नेटवर्क इसलिए क्रिएट किया जाता है ताकि हम इंफॉर्मेशन मतलब की जानकारी को और रिसोर्सेस मतलब संसाधनों को शेयर कर सकें। जो नेटवर्क बनाया जाता है उसका मुख्य उद्देश्य इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करना होता है। मतलब कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है? कंप्यूटर नेटवर्क मल्टीपल कंप्यूटर्स और मल्टीपल डिवाइसेस का एक ग्रुप होता है, एक कलेक्शन होता है, जिसका उपयोग इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करने के लिए किया जाता है। कंप्यूटर नेटवर्क मतलब कलेक्शन ऑफ मल्टीपल डिवाइसेस और कलेक्शन ऑफ मल्टीपल कंप्यूटर्स, जो कि इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेस को शेयर करने की सुविधा प्रदान करता है। तो कंप्यूटर नेटवर्क का मतलब हो गया कलेक्शन ऑफ मल्टीपल कंप्यूटर्स। अब हम कंप्यूटर नेटवर्क को एक डायग्राम से भी समझने वाले हैं। यहां पर हमने एक डायग्राम बनाया है। नेटवर्क का जो सबसे इंपोर्टेंट कंप्यूटर होता है या मेन कंप्यूटर होता है उसे कहा जाता है सर्वर। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार पेपर में, कंप्यूटर नेटवर्क के मेन कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? कंप्यूटर नेटवर्क के मेन कंप्यूटर को या इंपोर्टेंट कंप्यूटर को सर्वर कंप्यूटर कहा जाता है, सर्वर कंप्यूटर, जिसे हम होस्ट कंप्यूटर भी कहते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क का सबसे इंपोर्टेंट और सबसे पावरफुल कंप्यूटर कौन सा कंप्यूटर होता है? सर्वर कंप्यूटर। सर्वर को होस्ट भी कहा जाता है। जबकि ऐसे कंप्यूटर जो सर्वर पर डिपेंड होते हैं, सर्वर पर निर्भर होते हैं, उन्हें कहा जाता है क्लाइंट कंप्यूटर। क्लाइंट। तो आप देख सकते हैं यहां पर एक नेटवर्क का डायग्राम बना है जिसमें यह हमारा मेन कंप्यूटर है जो कि होता है सर्वर। सर्वर या जिसे होस्ट भी कहा जाता है, यह कंप्यूटर नेटवर्क का सबसे पावरफुल और सबसे इंपोर्टेंट कंप्यूटर होता है जिस पर पूरा नेटवर्क निर्भर होता है, डिपेंड होता है। जबकि ऐसे कंप्यूटर जो सर्वर पर डिपेंड होते हैं, सर्वर पर निर्भर होते हैं, उन्हें कहा जाता है क्लाइंट कंप्यूटर। क्लाइंट कंप्यूटर मतलब ऐसे कंप्यूटर जो सभी प्रकार के रिसोर्स सर्वर से लेते हैं वह कहलाते हैं क्लाइंट कंप्यूटर। जबकि सर्वर एक ऐसा कंप्यूटर है जो नेटवर्क के अदर कंप्यूटर को रिसोर्स उपलब्ध कराता है। एक बार ऐसा क्वेश्चन भी पूछा गया है, कंप्यूटर नेटवर्क का कौन सा कंप्यूटर अदर कंप्यूटर को इंफॉर्मेशन और रिसोर्स उपलब्ध कराता है? वह होता है सर्वर कंप्यूटर। सर्वर या होस्ट कंप्यूटर नेटवर्क का एक सबसे पावरफुल, सबसे इंपोर्टेंट कंप्यूटर होता है जो कि नेटवर्क के अदर कंप्यूटर्स को इंफॉर्मेशन और रिसोर्स उपलब्ध कराता है। यह होता है कंप्यूटर नेटवर्क। नेटवर्क में एक सर्वर होता है जो कि मेन कंप्यूटर होता है, इंपॉर्टेंट कंप्यूटर होता है, जिसे होस्ट भी कहा जाता है, और यह सर्वर सभी क्लाइंट की आवश्यकताओं को पूरा करता है। क्लाइंट वह कंप्यूटर होते हैं जो सर्वर पर डिपेंड होते हैं। हम इसको एक डायग्राम से और समझ सकते हैं। यह हमारा एक मेन कंप्यूटर है सर्वर, और यह है क्लाइंट कंप्यूटर। क्लाइंट कंप्यूटर किसी भी रिसोर्स के लिए सर्वर पर एक रिक्वेस्ट सेंड करता है। रिक्वेस्ट मतलब सर्वर जो है वह क्लाइंट से आने वाली रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा और रिक्वेस्ट के आधार पर सर्वर क्लाइंट को रिस्पॉन्स प्रदान करेगा, रिस्पॉन्स प्रदान करेगा। मतलब सर्वर एक ऐसा कंप्यूटर है जो क्लाइंट की रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है और उस रिक्वेस्ट के आधार पर क्लाइंट को रिस्पॉन्स उपलब्ध कराता है, वह कहलाता है सर्वर। तो सर्वर ऐसा कंप्यूटर हो गया जो नेटवर्क का मेन कंप्यूटर है, सबसे पावरफुल कंप्यूटर है, इंपोर्टेंट कंप्यूटर है, जो कि क्लाइंट से आने वाली रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है और उस रिक्वेस्ट के आधार पर रिस्पॉन्स प्रदान करता है। आपसे पेपर में पूछा जा सकता है सर्वर कंप्यूटर को रिक्वेस्ट किसके द्वारा भेजी जाती है? सर्वर कंप्यूटर को रिक्वेस्ट क्लाइंट कंप्यूटर के द्वारा भेजी जाती है। आपसे पूछा जा सकता है क्लाइंट कंप्यूटर कौन सा कंप्यूटर होता है? क्लाइंट कंप्यूटर वह कंप्यूटर होता है जो सर्वर पर डिपेंड होता है। यह होता है कंप्यूटर नेटवर्क। तो पहले हमने कंप्यूटर नेटवर्क की डेफिनेशन समझी थ्योरिकली, उसके बाद हमने एक डायग्राम से कंप्यूटर नेटवर्क को समझा। कंप्यूटर नेटवर्क मल्टीपल कंप्यूटर या मल्टीपल डिवाइसेस का कलेक्शन होता है। कंप्यूटर नेटवर्क के मेन कंप्यूटर को सर्वर या होस्ट कहा जाता है, जो कि नेटवर्क का सबसे इंपोर्टेंट और सबसे पावरफुल कंप्यूटर होता है। सर्वर अदर कंप्यूटर को इंफॉर्मेशन और रिसोर्स उपलब्ध कराता है। सर्वर क्लाइंट से आने वाली रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है और रिक्वेस्ट के आधार पर रिस्पॉन्स उपलब्ध कराता है। अभी हमने समझा कंप्यूटर नेटवर्क क्या है। अब आपको यहां पर दो तीन इंपोर्टेंट क्वेश्चन तैयार करने हैं। एक आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, फर्स्ट कंप्यूटर नेटवर्क का नाम क्या है या नेटवर्क का अस्तित्व कहां से शुरू हुआ, इंटरनेट का अस्तित्व कहां से शुरू हुआ। इंटरनेट भी तो एक नेटवर्क है, मतलब इंटरनेट भी नेटवर्क ही है। जो नेटवर्क है उसका शुरुआत कहां से हुआ, उसकी स्टार्टिंग कहां से हुई, पहला कंप्यूटर नेटवर्क कौन सा है आपसे पूछा जा सकता है। तो पहला कंप्यूटर नेटवर्क सन उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया गया था, 1969 में बनाया गया था, जिसका नाम था अर्पानेट। अर्पानेट पहला नेटवर्क सन उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया गया था, जिसका नाम रखा गया था अर्पानेट। अर्पानेट का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, advanced research project agency network, advance research project agency network. ARPANET पहला नेटवर्क है जिसे उन्नीस में बनाया गया था, जिसका नाम है अर्पानेट। अर्पानेट का फुल फॉर्म क्या है? Advanced research project agency network. और यह नेटवर्क यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया था, अमेरिकी रक्षा विभाग के द्वारा इस नेटवर्क को बनाया गया था। तो पहला कंप्यूटर नेटवर्क अर्पानेट है, जिसे उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया गया था और इसका फुल फॉर्म होता है advanced research project agency network. पहला कंप्यूटर नेटवर्क उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया गया था, जिसका नाम था अर्पानेट, जिसका फुल फॉर्म होता है advanced research project agency network, जो कि यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया था। आपको यहां पर एक और क्वेश्चन तैयार करना है ओएसआई मॉडल से संबंधित। ओएसआई मॉडल से संबंधित पहले तो आपको ओएसआई का फुल फॉर्म याद करना है, open system interconnection. OSI model computer network का एक मेन पार्ट है। ओएसआई मॉडल का यूज सोर्स के डेटा को डेस्टिनेशन तक ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है। जब भी नेटवर्क में किसी इंफॉर्मेशन को शेयर किया जाता है तो उस इंफॉर्मेशन को सोर्स कंप्यूटर से डेस्टिनेशन कंप्यूटर तक पहुंचाने के लिए ओएसआई मॉडल वर्क करता है। ओएसआई मॉडल का फुल फॉर्म है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। और ओएसआई मॉडल में टोटल सात प्रकार की लेयर होती हैं, सात प्रकार की सेवन लेयर होती हैं ओएसआई मॉडल में। आपको ध्यान रखना है, ओएसआई का फुल फॉर्म है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन और ओएसआई मॉडल में सेवन लेयर होती हैं, सात लेयर होती हैं। आपको इस फर्स्ट स्लाइड पर कई प्रकार के इंपोर्टेंट क्वेश्चन तैयार करने मिले कि कंप्यूटर नेटवर्क मल्टीपल कंप्यूटर और डिवाइसेस का कलेक्शन होता है। कंप्यूटर नेटवर्क का यूज इंफॉर्मेशन और रिसोर्सेज को शेयर करने के लिए किया जाता है। नेटवर्क के मेन कंप्यूटर को सर्वर कहा जाता है। सर्वर का दूसरा नाम होस्ट भी है। सर्वर नेटवर्क का सबसे इंपोर्टेंट और पावरफुल कंप्यूटर होता है। क्लाइंट कंप्यूटर वह कंप्यूटर होते हैं जो सभी प्रकार के रिसोर्स सर्वर से प्राप्त करते हैं। सर्वर क्लाइंट से आने वाली रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है और रिक्वेस्ट के आधार पर रिस्पॉन्स उपलब्ध कराता है। पहला कंप्यूटर नेटवर्क अर्पानेट है, जिसे उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया गया था। अर्पानेट का फुल फॉर्म है advanced research project agency network. इसके बाद हमने ओएसआई मॉडल को समझा। ओएसआई का फुल फॉर्म है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन और ओएसआई मॉडल में टोटल सात लेयर होती हैं। अभी हमने यह समझा कि कंप्यूटर नेटवर्क क्या है, पहला कंप्यूटर नेटवर्क कौन सा है, उसे कब बनाया गया है और ओएसआई मॉडल क्या है। अब हम समझने वाले हैं नेटवर्क के कंपोनेंट को। नेटवर्क के कंपोनेंट मतलब एक नेटवर्क किन किन कंपोनेंट से मिलकर बनता है या नेटवर्क बनाते समय कौन कौन से घटक यूज किए जा सकते हैं।
एक नेटवर्क को बनाने में कई प्रकार के कंपोनेंट या कई प्रकार के घटक यूज होते हैं, जिनको हमने यहां पर तैयार किया है। पहला कंपोनेंट है एनआईसी। एनआईसी, एनआईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? Network interface card. Network interface card. आपसे पूछा जा सकता है कंप्यूटर नेटवर्क में एनआईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? एनआईसी का फुल फॉर्म होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। एनआईसी का फुल फॉर्म क्या है? Network interface card. यह हमारे कंप्यूटर का एक हार्डवेयर पार्ट होता है जो कि नेटवर्किंग करने के लिए और इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए आवश्यक होता है। यदि किसी कंप्यूटर में हमें नेटवर्किंग करनी है, इंटरनेट कनेक्ट करना है, तो एनआईसी कार्ड का होना आवश्यक होता है। एनआईसी का फुल फॉर्म होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। दूसरा कंपोनेंट है हमारा सर्वर। सर्वर को अभी हमने समझा। सर्वर का दूसरा नाम होता है होस्ट, जो कि नेटवर्क का सबसे पावरफुल और सबसे इंपोर्टेंट कंप्यूटर होता है, जो कि नेटवर्क के अदर कंप्यूटर को रिसोर्स उपलब्ध कराता है। तीसरा कंपोनेंट है हमारा क्लाइंट्स। क्लाइंट्स, क्लाइंट कौन से कंप्यूटर होते हैं? जो सर्वर पर डिपेंड होते हैं। नेटवर्क में ऐसा कंप्यूटर जो सभी प्रकार के रिसोर्स और इंफॉर्मेशन सर्वर से प्राप्त करता है, वह कहलाता है क्लाइंट कंप्यूटर। क्लाइंट अपनी रिक्वेस्ट सर्वर पर भेजता है और सर्वर उस रिक्वेस्ट के आधार पर रिस्पॉन्स प्रदान करता है। इसके बाद यहां पर लिखा गया है ट्रांसमिशन मीडिया को, ट्रांसमिशन मीडिया को जिसे हम कम्युनिकेशन चैनल भी कहते हैं, कम्युनिकेशन चैनल, ट्रांसमिशन मीडिया या कम्युनिकेशन चैनल। ट्रांसमिशन मीडिया या कम्युनिकेशन चैनल क्या है? जब कोई नेटवर्क बनता है तो मल्टीपल कंप्यूटर को आपस में कनेक्ट किया जाता है। जब कोई नेटवर्क बनेगा तो मल्टीपल कंप्यूटर को आपस में कनेक्ट करना पड़ेगा, तो दो कंप्यूटर को आपस में किस प्रकार जोड़ा जाएगा, यही कहलाता है ट्रांसमिशन मीडिया। मतलब यह कंप्यूटर और यह कंप्यूटर जब आपस में सूचनाओं का आदान प्रदान करेंगे तो किस माध्यम से करेंगे, किस मीडिया से करेंगे, वही कहलाता है ट्रांसमिशन मीडिया। ट्रांसमिशन मीडिया मतलब दो कंप्यूटर को आपस में किस तरीके से जोड़ा जाएगा, दो कंप्यूटर आपस में किस प्रकार से सूचनाओं का आदान प्रदान करेंगे, यह डिसाइड करता है ट्रांसमिशन मीडिया, जिसे हम ट्रांसमिशन चैनल या कम्युनिकेशन चैनल भी कहते हैं, जो कि दो प्रकार के होते हैं। एक होते हैं वायर्ड, जिसे गाइडेड मीडिया भी कहा जाता है, वायर्ड जिसे गाइडेड मीडिया भी कहा जाता है। एक होता है वायरलेस, जिसे अनगाइडेड मीडिया भी कहा जाता है। जो ट्रांसमिशन मीडिया है या कम्युनिकेशन चैनल हैं, यह दो प्रकार के होते हैं। एक होते हैं वायर्ड, जिसे हम गाइडेड मीडिया भी कहते हैं। वायर्ड मतलब दो कंप्यूटर को आपस में वायर के द्वारा कनेक्ट करना। दूसरा तरीका होता है वायरलेस या हम कह सकते हैं अनगाइडेड, जिसमें बिना वायर के दो कंप्यूटर आपस में सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। तो ट्रांसमिशन मीडिया की दो कैटेगरी हैं, वायर्ड जो कि कहलाती है गाइडेड मीडिया भी, वायरलेस जिसे अनगाइडेड मीडिया भी कहा जाता है। ट्रांसमिशन मीडिया दो प्रकार के हैं, वायर्ड मीडिया और वायरलेस मीडिया। वायर्ड मीडिया को गाइडेड मीडिया भी कहा जाता है, जबकि वायरलेस मीडिया को अनगाइडेड मीडिया भी कहा जाता है। जो वायर्ड मीडिया है वह तीन प्रकार के हैं, twisted pair cable, coaxial cable और fibre optic cable. Twisted pair cable, coaxial cable और फाइबर ऑप्टिक केबल, जिसे ऑप्टिकल फाइबर केबल भी कहा जाता है, ऑप्टिकल फाइबर केबल भी कहा जाता है। जो वायर्ड मीडिया है या गाइडेड मीडिया है, इसमें तीन प्रकार के वायर होते हैं, तीन प्रकार की केबल यूज होती हैं। एक होती है twisted pair cable, twisted pair cable जिसके अंदर दो वायर होते हैं जो कि आपस में ट्विस्ट होते हैं, इसलिए इसे कहा जाता है ट्विस्टेड पेयर केबल। यह केबल भी दो प्रकार की होती है, एक होती है सील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल और एक होती है unshielded twisted pair cable. Twisted pair cable भी दो प्रकार की होती है, एक होती है shielded twisted pair cable, shielded twisted pair cable और एक होती है unshielded twisted pair cable, unshielded twisted pair cable. Shielded twisted pair cable और अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल दो प्रकार की होती है। Coaxial cable, coaxial cable twisted pair cable से फास्ट होती है, ज्यादा स्पीड में डेटा को ट्रांसफर करती है और आपके घर पे जो टीवी में सेटअप बॉक्स का या केबल का कनेक्शन यूज किया जाता है उसके साथ यूज की जाती है कोएक्सियल केबल। कोएक्सियल केबल का यूज टेलीविजन के साथ किया जाता है। जो आपके घर पे सेटअप बॉक्स लगा हुआ है या केबल कनेक्शन है उसमें जो केबल यूज होती है उसे कहा जाता है कोएक्सियल केबल। और सबसे अधिक फास्ट, सबसे अधिक फास्ट जो केबल होती है वह होती है फाइबर ऑप्टिक केबल, जिसे ऑप्टिकल फाइबर केबल भी कहा जाता है। यह सबसे अधिक स्पीड में डेटा को ट्रांसफर करती है। आपसे पूछा जा सकता है कौन सा वायर्ड मीडिया या कौन सा गाइडेड मीडिया सबसे अधिक तेज गति में डेटा को ट्रांसफर करता है, वह होती है फाइबर ऑप्टिक केबल या ऑप्टिकल फाइबर केबल, जो कि सबसे अधिक फास्ट केबल होती है, जिसमें प्लास्टिक या ग्लास के मटेरियल में डेटा को ट्रांसफर किया जाता है। उसका नाम ही है फाइबर ऑप्टिक केबल, जिसके अंदर वायर जो होता है वह प्लास्टिक या कांच टाइप का मटेरियल होता है, जिससे डेटा को ट्रांसफर किया जाता है, फाइबर ऑप्टिक केबल। तो अभी हमने ट्रांसमिशन मीडिया में वायर्ड या गाइडेड मीडिया को समझा, जो कि तीन प्रकार के हैं, ट्विस्टेड पेयर केबल जो कि होती है सील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल और अनसील्डेड। दूसरी हमने समझी कोएक्सियल केबल जो कि टेलीविजन कम्युनिकेशन में यूज होती है। तीसरी फाइबर ऑप्टिक केबल या ऑप्टिकल फाइबर केबल जो कि अदर सभी केबल से बहुत फास्ट होती है।
अब हम समझने वाले हैं वायरलेस मीडिया को या अनगाइडेड मीडिया को। वायरलेस मीडिया या अनगाइडेड मीडिया जो कि बिना वायर के नेटवर्क में कम्युनिकेशन करने की सुविधा प्रदान करते हैं। और वायरलेस मीडिया कौन-कौन से हैं? Radio wave, microwave, infrared. Radio wave, microwave, infrared. Wireless media या अनगाइडेड मीडिया तीन प्रकार के हैं जो कि बिना वायर के नेटवर्क में कम्युनिकेशन करने की सुविधा प्रदान करते हैं। एक होता है रेडियो वेव्स, एक होता है माइक्रोवेव्स, एक होता है इंफ्रारेड्स। तो ये होते हैं हमारे दो प्रकार के ट्रांसमिशन मीडिया या कम्युनिकेशन चैनल। कम्युनिकेशन चैनल या ट्रांसमिशन मीडिया होते क्या हैं? नेटवर्क में सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए किस माध्यम का यूज किया जाएगा यह डिसाइड करता है ट्रांसमिशन मीडिया। अब हम समझने वाले हैं कनेक्टिविटी डिवाइसेस को। कनेक्टिविटी डिवाइसेस, जब भी कोई नेटवर्क बनेगा तो मल्टीपल डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए, आपस में जोड़ने के लिए कनेक्टिविटी डिवाइसेस का, या हम कह सकते हैं नेटवर्किंग डिवाइसेस का यूज किया जाता है। कनेक्टिविटी डिवाइसेस या नेटवर्किंग डिवाइसेस। पहली कनेक्टिविटी डिवाइस है हब, हब, हब। वो दूसरी डिवाइस है हमारी स्विच, तीसरी है राउटर, चौथी है रिपीटर, पांचवी है गेटवे, छठवीं है ब्रिज और सातवीं है मॉडेम। मॉडेम। यह सभी नेटवर्किंग डिवाइस हैं, यह सभी कनेक्टिविटी डिवाइस हैं जो कि नेटवर्क में मल्टीपल डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए यूज की जाती हैं। कई बार आपको किसी डिवाइस का नाम दे दिया जाता है और आपसे पूछ लिया जाता है यह किस प्रकार की डिवाइस है, तो hub, switch, router, repeater, gateway, bridge, modem, यह सभी नेटवर्किंग डिवाइस हैं या कनेक्टिविटी डिवाइस हैं। इसमें से एक क्वेश्चन बन सकता है आपका राउटर से। राउटर से राउटर क्या होता है? राउटर किसी नेटवर्क में रूट डिसाइड करता है। रूट, रूट मतलब रास्ता। राउटर कौन होता है? राउटर, राउटर किसी नेटवर्क में रूट डिसाइड करता है। रूट नेटवर्क में डेटा को सोर्स से डेस्टिनेशन तक भेजने के लिए किस रूट का यूज किया जाएगा यह डिसाइड करता है राउटर। उसका नाम ही है राउटर। राउटर क्या है? नेटवर्क में किसी डेटा को जब हम ट्रांसफर करेंगे तो डेटा को किस रूट से, किस रास्ते से ट्रांसफर किया जाएगा यह डिसाइड करता है राउटर। और राउटर नेटवर्क में आने वाले पैकेट को फॉरवर्ड करता है। फॉरवर्ड आपसे पूछा जा सकता है नेटवर्क में पैकेट को स्टोर एंड फॉरवर्ड कौन करता है। नेटवर्क में जो भी पैकेट आते हैं, डेटा के पैकेट, पहले राउटर उनको चेक करता है, स्टोर करता है, फिर किस रूट पर उनको सेंड करना है यह डिसाइड करता है राउटर। तो राउटर पैकेट को स्टोर और फॉरवर्ड भी करता है। नेटवर्क में शेयर होने वाले सभी प्रकार के डेटा पैकेट को राउटर के द्वारा ही डेस्टिनेशन तक भेजा जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है रिपीटर का। रिपीटर क्या करता है? रिपीटर, इसका नाम है रिपीटर। रिपीटर मतलब रिपीट करने वाला, दोहराने वाला। जब लंबी दूरी पर किसी मैसेज को भेजा जाता है, सिग्नल को भेजा जाता है, तो सिग्नल एक निश्चित दूरी के बाद कमजोर पड़ जाता है, वीक हो जाता है। जो सिग्नल होता है वह लंबी दूरी तक जाता है तो कुछ दूरी तक जाने के बाद सिग्नल कमजोर पड़ जाता है, वीक पड़ जाता है। उस वीक सिग्नल को वापस स्ट्रॉन्ग सिग्नल में बदलने के लिए, वीक सिग्नल को वापस स्ट्रॉन्ग सिग्नल में बदलने के लिए रिपीटर का यूज किया जाता है। रिपीटर का, रिपीटर के नाम से ही आपको समझना है। रिपीटर क्या करेगा, जब कोई मैसेज, जब कोई सिग्नल अधिक दूरी पर भेजा जाता है तो कुछ निश्चित दूरी पर जाने के बाद हमारा सिग्नल वीक पड़ जाता है, कमजोर पड़ जाता है। उस वीक सिग्नल को वापस स्ट्रॉन्ग सिग्नल में बदलने के लिए रिपीटर का यूज किया जाता है। रिपीटर का गेटवे क्या होता है? गेटवे, गेटवे अलग-अलग नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करता है। दो अलग-अलग नेटवर्क को जोड़ने के लिए गेटवे का यूज किया जाता है। और आपको ध्यान रखना है, जो गेटवे है यह दो अलग-अलग प्रकार के नेटवर्क को भी आपस में जोड़ सकता है। डिफरेंट टाइप के नेटवर्क को आपस में जोड़ने के लिए गेटवे का यूज किया जाता है। मतलब यदि दो अलग-अलग नेटवर्क हैं जिनमें अलग-अलग प्रोटोकॉल भी यूज किए जा रहे हैं, अलग-अलग प्रोटोकॉल भी यूज किए जा रहे हैं, ऐसे दो नेटवर्क को आपस में जोड़ने के लिए गेटवे का यूज किया जाता है। गेटवे का, गेटवे करता क्या है, दो अलग-अलग प्रकार के नेटवर्क को भी आपस में कनेक्ट कर देता है। मतलब गेटवे एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो अलग-अलग प्रकार के नेटवर्क को भी आपस में कनेक्ट कर देता है। ब्रिज भी एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो कि मल्टीपल नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करती है, लेकिन ब्रिज केवल सेम प्रोटोकॉल वाले नेटवर्क को ही कनेक्ट कर सकता है। जो नेटवर्क एक ही प्रकार के प्रोटोकॉल या एक ही प्रकार के रूल्स यूज करते हैं, ऐसे नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए ब्रिज का यूज किया जाता है और अलग-अलग प्रोटोकॉल वाले नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करने के लिए गेटवे का यूज किया जाता है। तो आपको याद रखना है, hub, switch, router, repeater, gateway, bridge, modem, यह सभी नेटवर्किंग डिवाइस हैं, कनेक्टिविटी डिवाइस हैं। राउटर क्या करता है, नेटवर्क में डेटा पैकेट को स्टोर और फॉरवर्ड करता है, मतलब डेटा को भेजने के लिए राउटर रूट डिसाइड करता है। रिपीटर क्या करता है, वीक सिग्नल को वापस स्ट्रॉन्ग सिग्नल में बदलता है। गेटवे क्या करता है, अलग-अलग नेटवर्क को आपस में जोड़ता है और ऐसे नेटवर्क जिनमें अलग-अलग प्रोटोकॉल यूज होते हैं वह भी गेटवे के द्वारा जोड़े जा सकते हैं। ब्रिज क्या करेगा, ब्रिज भी अलग-अलग नेटवर्क को आपस में जोड़ेगा, लेकिन दोनों नेटवर्क में सेम प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। अब बची हमारी लास्ट डिवाइस जो कि है मॉडेम। मॉडेम से कई प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। मॉडेम से, मॉडेम का एक क्वेश्चन बन जाता है, मॉडेम किस प्रकार की डिवाइस है, तो मॉडेम एक कनेक्टिविटी डिवाइस है या नेटवर्किंग डिवाइस है। मॉडेम का फुल फॉर्म क्या होता है, मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर। मॉडेम का फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर। मॉडेम का फुल फॉर्म आपको याद रखना है। मॉडेम करता क्या है? मॉडेम टेलीफोन लाइन को, जो हमारे घर पर टेलीफोन लाइन आती है, टेलीफोन लाइन को कंप्यूटर सिस्टम से कनेक्ट करने के लिए मॉडेम का यूज किया जाता है। यह है मॉडेम। टेलीफोन लाइन जब हमारे घर पर आती है तो उसको कंप्यूटर सिस्टम से कनेक्ट करने के पहले मॉडेम को लगाना होता है, क्योंकि टेलीफोन लाइन से जो सिग्नल आते हैं वह होते हैं एनालॉग सिग्नल, जबकि कंप्यूटर वर्क करता है डिजिटल सिग्नल पर। तो इन एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलना होता है और कंप्यूटर से आने वाले डिजिटल सिग्नल को वापस एनालॉग में बदलना होता है, जो कि मॉडेम के द्वारा बदले जाते हैं। मॉडेम क्या है? मॉडेम एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलती है और डिजिटल सिग्नल को वापस एनालॉग में बदलती है। मॉडेम का फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, और मॉडेम एक ऐसी डिवाइस है जो इनपुट डिवाइस भी होती है और आउटपुट डिवाइस भी होती है। मॉडेम को इनपुट डिवाइस भी कहा जाता है और आउटपुट डिवाइस भी कहा जाता है, क्योंकि यह जब एनालॉग सिग्नल को इनपुट के रूप में लेती है तो डिजिटल सिग्नल के रूप में आउटपुट दे देती है, और जब डिजिटल सिग्नल को इनपुट के रूप में लेती है तो एनालॉग सिग्नल के रूप में आउटपुट प्रदान कर देती है। तो मॉडेम एक नेटवर्किंग डिवाइस है जिसका फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। मॉडेम का यूज टेलीफोन लाइन को कंप्यूटर सिस्टम से कनेक्ट करने के लिए किया जाता है। मॉडेम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में बदलती है, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में बदलती है, इसलिए मॉडेम को इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस दोनों प्रकार की डिवाइस कहा जाता है। यह थी हमारी कनेक्टिविटी डिवाइस या नेटवर्किंग डिवाइस। अब हमारा नेटवर्क का लास्ट कंपोनेंट बचा है प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल क्या होता है? प्रोटोकॉल होता है set of rules. Set of rules. Protocol का क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा जाता है और प्रोटोकॉल के टाइप्स से तो क्वेश्चन बनता ही है। प्रोटोकॉल क्या होता है? प्रोटोकॉल होता है set of rules. Set of rules network में सही तरीके से कम्युनिकेशन करने के लिए कुछ नियम कानून यूज किए जाते हैं, उन नियम कानूनों के समूह को प्रोटोकॉल कहा जाता है। प्रोटोकॉल होता है सेट ऑफ रूल्स, ऐसे रूल्स जो नेटवर्क में प्रॉपर कम्युनिकेशन करने के लिए यूज किए जाते हैं। यह थे हमारे नेटवर्क के कंपोनेंट। नेटवर्क के कंपोनेंट मतलब नेटवर्क के घटक जिनसे मिलकर कंप्यूटर नेटवर्क बना होता है। सबसे पहले हमने देखा एनआईसी को। एनआईसी मतलब network interface card. Server, server मतलब नेटवर्क का मेन कंप्यूटर। क्लाइंट, क्लाइंट मतलब जो सर्वर पर डिपेंड है। ट्रांसमिशन मीडिया मतलब दो कंप्यूटर को आपस में जोड़ने का तरीका, जो कि दो प्रकार के होते हैं, वायर्ड या गाइडेड, जिसमें आएगा twisted pair cable, coaxial cable और फाइबर ऑप्टिक केबल। जबकि वायरलेस या अनगाइडेड मीडिया में क्या क्या आ जाएगा, radio wave, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड। इसके बाद हमने देखी कनेक्टिविटी डिवाइसेस, जो कि है hub, switch, router, repeater, gateway, bridge और मॉडेम। लास्ट में हमने देखा प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल मतलब सेट ऑफ रूल्स जो कि प्रॉपर कम्युनिकेशन करने के लिए यूज किए जाते हैं। अभी हमने जाना कि कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है, पहला कंप्यूटर नेटवर्क कौन सा है, कब बनाया गया। उसके बाद हमने देखे नेटवर्क के कंपोनेंट। अब हम देखते हैं आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है। नेक्स्ट टॉपिक है यहां पर types of network. Types of network, जिससे कई प्रकार के क्वेश्चन आपके पेपर में बन सकते हैं। टाइप्स ऑफ नेटवर्क मतलब नेटवर्क के प्रकार। हमने यह तो समझ लिया नेटवर्क क्या होता है, हमने यह भी समझ लिया कि नेटवर्क किन किन कंपोनेंट से मिलकर बना होता है। अब हम समझने वाले हैं टाइप्स ऑफ नेटवर्क मतलब नेटवर्क के प्रकार। आपने बेसिक तीन नेटवर्क के टाइप तो जरूर पढ़े होंगे, LAN local area network, MAN metropolitan area network और वैन मतलब वाइड एरिया नेटवर्क। लेकिन नेटवर्क को उपयोग के आधार पर अब कई प्रकारों में बांट दिया गया है। नेटवर्क के यूज के आधार पर नेटवर्क के मल्टीपल टाइप्स हैं जिनसे पेपर में क्वेश्चन बनते हैं। आपको सभी टाइप्स ऑफ नेटवर्क का फुल फॉर्म जरूर याद होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चन इनके फुल फॉर्म से पूछा जाता है और कई बार इनके उपयोग से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। हम सभी प्रकार के नेटवर्क के फुल फॉर्म को समझने वाले हैं और उनके उपयोग को भी समझने वाले हैं। साथ ही साथ कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं यह भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पहला जो नेटवर्क का टाइप है वह है पेन। पेन पहला नेटवर्क का टाइप कौन सा है? पेन। और पेन का फुल फॉर्म क्या होता है? Personal area network. PAN जिसका फुल फॉर्म होता है personal area network. Types of network में पहले टाइप का नेटवर्क कौन सा है? पेन। और पेन का फुल फॉर्म क्या होता है? Personal area network. आपको याद रखना है यह साइज में सबसे छोटा नेटवर्क होता है। जो पेन है पर्सनल एरिया नेटवर्क, यह साइज में सबसे छोटा नेटवर्क होता है। जब आप अपने कंप्यूटर सिस्टम से कोई वायरलेस कीबोर्ड कनेक्ट करते हो, वायरलेस माउस कनेक्ट करते हो, हेडफोन कनेक्ट करते हो, ब्लूटूथ ऑन करते हो, वह कौन सा नेटवर्क कहलाता है? पेन। पेन मतलब पर्सनल एरिया नेटवर्क। साइज में सबसे छोटा नेटवर्क होता है पेन मतलब पर्सनल एरिया नेटवर्क। इसके बाद दूसरा नेटवर्क आ गया हमारा लैन। लैन का फुल फॉर्म क्या होता है? Local area network. Local area network यह एक ऐसा नेटवर्क है जिसका उपयोग किसी एक बिल्डिंग में नेटवर्किंग करने के लिए किया जाता है। Local area network LAN, LAN मतलब लोकल एरिया नेटवर्क जिसका उपयोग किसी बिल्डिंग के अंदर नेटवर्किंग करने के लिए किया जाता है। थर्ड नेटवर्क का टाइप है can. Can, C A N, जिसका फुल फॉर्म है campus area network. Campus area network, campus area network.
एक कैंपस के अंदर मल्टीपल ऑफिस को, मल्टीपल बिल्डिंग्स को कनेक्ट करने के लिए कैन नेटवर्क का यूज किया जाता है। कैन, कैन मतलब campus area network, campus area network. इसके अलावा है मैन, मैन मतलब metropolitan area network, metropolitan area network, metropolitan area network. किसी एक सिटी में नेटवर्किंग करने के लिए, पूरे एक शहर में नेटवर्किंग करने के लिए जो नेटवर्क बनाया जाता है उसे कहा जाता है मैन नेटवर्क। मैन मतलब metropolitan area network, metropolitan area network. पहला नेटवर्क का टाइप हमने कौन सा देखा? पेन। पेन मतलब personal area network, personal area network, जो कि साइज में सबसे छोटा होता है। इसके बाद हमने देखा दूसरा नेटवर्क लैन, लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क। तीसरा हमने देखा कैन, कैन मतलब कैंपस एरिया नेटवर्क। उसके बाद हमने चौथा देखा मैन, मैन मतलब मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। यह अभी हमने नेटवर्क के चार टाइप समझे। पहला है पेन, पेन मतलब पर्सनल एरिया नेटवर्क। दूसरा हमने देखा लैन, लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क। तीसरा हमने देखा कैन मतलब कैंपस एरिया नेटवर्क। चौथा हमने देखा मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। इसी प्रकार से एक होता है हैन, हैन एच ए एन, जिसे बोला जाता है home area network, home area network. इसका फुल फॉर्म भी आपको याद कर लेना है। एक हैन नेटवर्क भी होता है जिसका फुल फॉर्म होता है home area network, home area network. इसके बाद हमारा नेटवर्क है वैन, वैन मतलब wide area network, wide area network. इससे कई प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। वैन, वैन का फुल फॉर्म क्या है? वाइड एरिया नेटवर्क, जो कि एक सबसे बड़ी साइज का नेटवर्क होता है, सबसे बड़ी साइज का नेटवर्क होता है वैन नेटवर्क, मतलब wide area network. WAN network जो इंटरनेट है, इंटरनेट वैन नेटवर्क का ही एग्जाम्पल है। इंटरनेट वैन नेटवर्क का एग्जाम्पल है। इंटरनेट का फुल फॉर्म होता है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क या इंटरनेशनल नेटवर्क, इंटरकनेक्टेड नेटवर्क या इंटरनेशनल नेटवर्क। जो इंटरनेट है वह वैन नेटवर्क का एग्जाम्पल है, जो कि एक ग्लोबल नेटवर्क है, पूरी दुनिया में फैला हुआ है। और इंटरनेट को नेटवर्क ऑफ नेटवर्क भी कहा जाता है, मतलब कई प्रकार के नेटवर्क को मिलाकर इंटरनेट बना हुआ है। इंटरनेट नेटवर्क ऑफ नेटवर्क होता है, मतलब नेटवर्क का नेटवर्क कहलाता है इंटरनेट, जो कि वाइड एरिया नेटवर्क होता है। नेक्स्ट है हमारा डब्ल्यू लैन। डब्ल्यू लैन, अभी हमने देखा लैन, लैन का फुल फॉर्म तो हमें पता है लोकल एरिया नेटवर्क, लेकिन जब लैन नेटवर्क वायरलेस तरीके से बना दिया जाता है तो वह कहलाता है डब्ल्यू लैन। डब्ल्यू लैन मतलब wireless local area network. Local area network मतलब छोटा नेटवर्क, लैन नेटवर्क, लेकिन जब उसको वायरलेस टेक्निक से बना दिया जाता है तो वह कहलाता है डब्ल्यू लैन। डब्ल्यू लैन मतलब wireless local area network. Next हमारा नेटवर्क का टाइप है सैन। सैन मतलब storage area network, storage area network, storage area network. SAN का फुल फॉर्म क्या है? Storage area network. अगला है पोलैन। पोलैन अभी हमने देखा लैन लोकल एरिया नेटवर्क, फिर हमने देखा डब्ल्यू लैन, डब्ल्यू लैन मतलब वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। अब आ गया POLAN, P O L A N, POLAN मतलब passive optical, passive optical local area network, passive optical local area network. यह एक ऐसा नेटवर्क होता है जिसमें सिंगल ऑप्टिकल केबल के द्वारा मल्टीपल डिवाइसेस में कनेक्टिविटी की जाती है। सिंगल ऑप्टिकल केबल के द्वारा मल्टीपल क्लाइंट कंप्यूटर पर या मल्टीपल कंप्यूटर्स पर नेटवर्किंग की जाती है। पोलैन, पोलैन का आपको याद रखना है, यह भी एक लोकल एरिया नेटवर्क का टाइप है जिसमें सिंगल केबल के द्वारा मल्टीपल प्लेसेस पर, मल्टीपल कंप्यूटर्स पर कनेक्टिविटी प्रोवाइड की जाती है, वह कहलाता है पोलैन। पोलैन मतलब passive optical local area network. Next network का टाइप है ईपीएन। ईपीएन मतलब enterprise private network, enterprise private network. EPN का फुल फॉर्म क्या है? इंटरप्राइज प्राइवेट नेटवर्क। मतलब जब कोई कंपनी अपना एक प्राइवेट नेटवर्क बनाती है केवल अपनी कंपनी की वर्किंग के लिए, केवल अपनी कंपनी के एम्प्लॉयज को कनेक्ट करने के लिए, तो वह कहलाता है ईपीएन, इंटरप्राइज प्राइवेट नेटवर्क। और लास्ट नेटवर्क का टाइप है हमारा वीपीएन। वीपीएन, वीपीएन का फुल फॉर्म क्या है? Virtual private network. Virtual private network यह एक ऐसा नेटवर्क है जो कि किसी पब्लिक नेटवर्क को प्राइवेटली यूज करने की सुविधा प्रदान करता है। वीपीएन का फुल फॉर्म होता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। तो यहां पर हमने जो भी नेटवर्क के टाइप्स हो सकते हैं सभी को समझने का प्रयास किया है। यहां पर हमने लगभग 10 प्रकार के टाइप्स ऑफ नेटवर्क को समझा। PAN personal area network, LAN local area network, CAN campus area network, MAN metropolitan area network, HAN home area network, home area network, W LAN wireless local area network, SAN storage area network, POLAN passive optical local area network, EPN enterprise private network, इसके बाद वीपीएन वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। जो वैन है वह एक ऐसा नेटवर्क है जो पूरी दुनिया में फैला हुआ है, सबसे बड़ा नेटवर्क है, जबकि पैन सबसे छोटा नेटवर्क है। इंटरनेट वैन नेटवर्क का एग्जाम्पल है। इंटरनेट का फुल फॉर्म होता है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क या इंटरनेशनल नेटवर्क। इंटरनेट को नेटवर्क ऑफ नेटवर्क भी कहा जाता है। तो यहां पर हमने समझे टाइप्स ऑफ नेटवर्क, उनके फुल फॉर्म और उनके उपयोग। अब हम देखने वाले हैं नेटवर्क टोपोलॉजी को।
अगला हमारा टॉपिक है नेटवर्क टोपोलॉजी। इस टॉपिक से भी पेपर में कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेटवर्क टोपोलॉजी, अभी तक हमने समझ लिया नेटवर्क क्या है, नेटवर्क के कंपोनेंट कौन-कौन से हैं, नेटवर्क के टाइप्स कौन-कौन से हैं। अब हमें समझना है नेटवर्क की टोपोलॉजी। टोपोलॉजी, अब टोपोलॉजी क्या होती है पहले तो हमें यह पता होना चाहिए। टोपोलॉजी किसी नेटवर्क का लेआउट सेट करती है, लेआउट डिसाइड करती है। मतलब जब कोई नेटवर्क बनेगा तो उसका डिजाइन कैसा होगा, उसका आर्किटेक्चर कैसा होगा, उसका लेआउट कैसा होगा, यह सेट करती है उसकी टोपोलॉजी। जब भी कोई कंप्यूटर नेटवर्क बनाया जाता है तो उस नेटवर्क में कई प्रकार के कंपोनेंट यूज किए जाते हैं। कंपोनेंट, जब नेटवर्क बनता है तो उसमें कई प्रकार के कंपोनेंट यूज किए जाते हैं। उन सभी कंपोनेंट को प्रॉपरली कनेक्ट करने के लिए टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। टोपोलॉजी किसी नेटवर्क के लेआउट को सेट करती है। यहां पर हमने टोपोलॉजी की एक डेफिनेशन भी लिखी है। टोपोलॉजी किसी नेटवर्क के स्ट्रक्चर को डिफाइन करती है। मतलब जब कोई नेटवर्क बनेगा तो उसका डिजाइन कैसा होगा, उसका लेआउट कैसा होगा, उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, यह डिसाइड करती है टोपोलॉजी। नेटवर्क में उपयोग होने वाले सभी कंपोनेंट्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए टोपोलॉजी का उपयोग किया जाता है। जब कोई नेटवर्क बनता है तो उस नेटवर्क में कई प्रकार के कंपोनेंट या कई प्रकार के घटक यूज किए जाते हैं। उन सभी को आपस में कनेक्ट करने के लिए, प्रॉपरली कनेक्ट करने के लिए टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। नेटवर्क को बनाते समय जो भी कंपोनेंट यूज होते हैं उन सभी कंपोनेंट को प्रॉपरली कनेक्ट करने के लिए नेटवर्क टोपोलॉजी का यूज किया जाता है। और टोपोलॉजी किसी नेटवर्क का स्ट्रक्चर या लेआउट डिसाइड करती है। कई प्रकार की टोपोलॉजी होती हैं, आपको सभी टोपोलॉजी के नाम जरूर याद कर लेने हैं, क्योंकि कई बार आपसे पूछ लिया जाता है निम्न में से कौन एक नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है। तो आपको याद रखना है छह प्रकार की टोपोलॉजी हैं: bus topology, star topology, ring topology, mesh topology, tree topology, hybrid topology. Topology के छह प्रकार हैं: bus topology, star topology, ring topology, mesh topology, tree topology और हाइब्रिड टोपोलॉजी। छह प्रकार की टोपोलॉजी हैं। कई बार क्वेश्चन आता है पेपर में, निम्न में से कौन एक टोपोलॉजी का प्रकार नहीं है, तो आपको याद रखना है छह टोपोलॉजी हैं: bus, star, ring, mesh, tree और हाइब्रिड। अब जो बस टोपोलॉजी है ये क्या है? बस टोपोलॉजी में आपको बस का डिजाइन याद रखना है। बस टोपोलॉजी में एक हमारा सर्वर होता है जिससे सिंगल केबल के माध्यम से मल्टीपल क्लाइंट कंप्यूटर को आपस में कनेक्ट कर दिया जाता है। यह हमारा सर्वर है। सर्वर से एक वायर आया है जिससे मल्टीपल क्लाइंट को कनेक्ट किया गया है। जो बस टोपोलॉजी है, इसमें आपको याद रखना है कि सिंगल केबल का यूज किया जाता है, सिंगल केबल का। कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है किस नेटवर्क टोपोलॉजी में सिंगल केबल का यूज किया जाता है, वह होती है बस टोपोलॉजी। और इसे लीनियर टोपोलॉजी भी कहा जाता है, लीनियर क्योंकि लाइन से है सिंगल केबल के माध्यम से। तो बस टोपोलॉजी में एक तो सिंगल केबल का यूज किया जाता है, दूसरा इसे लीनियर टोपोलॉजी या लीनियर नेटवर्क भी कहा जाता है। बस टोपोलॉजी में आपको दो पॉइंट याद रखने हैं, एक तो सिंगल केबल का यूज होगा, दूसरा इसे लीनियर टोपोलॉजी या लीनियर नेटवर्क भी कहा जाता है। यह है बस टोपोलॉजी। दूसरी टोपोलॉजी कौन सी है हमारी? Star topology. Star topology में आपको याद रखना है इसमें एक सेंट्रल हब होता है, सेंट्रल हब। यह हमारा सेंट्रल हब है, सर्वर है, जिससे मल्टीपल कंप्यूटर को आपस में कनेक्ट कर दिया जाता है। यह कहलाती है स्टार टोपोलॉजी। कई बार पेपर में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस टोपोलॉजी में सेंट्रल हब होता है या सेंट्रल हब का यूज किया जाता है, वह कहलाती है स्टार टोपोलॉजी। स्टार टोपोलॉजी में बीच में एक सेंट्रल हब होता है और प्रत्येक क्लाइंट को एक सिंगल वायर से कनेक्ट किया जाता है, यह कहलाती है स्टार टोपोलॉजी। इसके बाद आती है कौन सी टोपोलॉजी? Ring topology. रिंग मतलब ये तो सर्कुलर शेप में होगी, सर्कुलर शेप में कई बार पूछ लिया जाता है कौन सी टोपोलॉजी सर्किल शेप में होती है, गोल होती है, वह होती है रिंग टोपोलॉजी। रिंग, रिंग तो हमेशा सर्किल के शेप में होगा, गोल होगा। और यहां पर इस टोपोलॉजी को सर्कुलर नेटवर्क भी कहा जाता है। सर्कुलर नेटवर्क जो रिंग टोपोलॉजी है यह सर्किल के शेप में होती है, जिसमें एक साथ दो, दो नेटवर्क वायर का यूज किया जाता है। एक होती है क्लॉकवाइज और एक होती है एंटी क्लॉकवाइज। रिंग टोपोलॉजी में आपको याद रखना है डबल कनेक्शन होते हैं, एक कनेक्शन वर्क करता है क्लॉकवाइज, एक करता है एंटी क्लॉकवाइज। यदि एक डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान नहीं हो पाता है तो हम दूसरे डायरेक्शन में भी कर सकते हैं, और रिंग टोपोलॉजी को सर्कुलर नेटवर्क भी कहा जाता है। इसके बाद आती है हमारी मेश टोपोलॉजी। मेश टोपोलॉजी को फुल कनेक्टेड नेटवर्क भी कहा जाता है। फुल कनेक्टेड, यह सबसे अधिक विश्वसनीय टोपोलॉजी होती है, सबसे अधिक, और इसमें सबसे अधिक वायर का यूज किया जाता है। यह सबसे अधिक महंगी कॉस्टली टोपोलॉजी होती है। मेश टोपोलॉजी में आपको याद रखना है, मेश टोपोलॉजी को फुल कनेक्टेड नेटवर्क कहा जाता है, फुल कनेक्टेड नेटवर्क, क्योंकि मेश टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड को, प्रत्येक कंप्यूटर को अदर सभी नोड से डायरेक्ट कनेक्ट किया जाता है। मेश टोपोलॉजी एक ऐसी टोपोलॉजी है जिसमें नेटवर्क का प्रत्येक नोड, प्रत्येक कंप्यूटर अदर सभी कंप्यूटर से डायरेक्ट जुड़ा होता है, इसीलिए इसे फुल कनेक्टेड नेटवर्क कहा जाता है। इसमें सबसे ज्यादा वायर यूज होता है, सबसे ज्यादा केबल यूज होता है मेश टोपोलॉजी में, सबसे अधिक महंगी होती है, कॉस्ट सबसे अधिक है और सबसे अधिक रिलायबल है। रिलायबल है मतलब सबसे अधिक विश्वसनीय भी है।
मेश टोपोलॉजी सबसे अधिक रिलायबल है, सबसे अधिक विश्वसनीय है, सबसे अधिक महंगी है, सबसे अधिक वायर यूज होता है और एक फुल कनेक्टेड नेटवर्क भी है। ट्री टोपोलॉजी क्या है? ट्री टोपोलॉजी जो हमारी बस टोपोलॉजी थी जिसमें सिंगल वायर से मल्टीपल कंप्यूटर कनेक्ट थे, जब बस टोपोलॉजी को आगे बढ़ा दिया जाता है तो बन जाती है ट्री टोपोलॉजी। ट्री टोपोलॉजी मतलब बस टोपोलॉजी का एक्सटेंडेड वर्जन। जब बस टोपोलॉजी को आगे बढ़ा दिया जाएगा, उसकी साइज बड़ी हो जाती है तो वह बन जाती है ट्री टोपोलॉजी। मतलब बस टोपोलॉजी का एक्सटेंडेड वर्जन होती है ट्री टोपोलॉजी। आपको लास्ट टोपोलॉजी का एक क्वेश्चन जरूर याद करना है, जो दो या दो से अधिक टोपोलॉजी से मिलकर बना है वह कहलाती है हाइब्रिड टोपोलॉजी। हाइब्रिड टोपोलॉजी कौन सी कहलाएगी? जिसमें कम से कम दो नेटवर्क या दो टोपोलॉजी आपस में जोड़ दी गई होंगी, वह कहलाती है हाइब्रिड टोपोलॉजी। मतलब हाइब्रिड एक ऐसी टोपोलॉजी है जो दो या दो से अधिक नेटवर्क से, दो या दो से अधिक टोपोलॉजी से मिलकर बनी होती है, वह कहलाती है हाइब्रिड टोपोलॉजी। कई बार पेपर में क्वेश्चन पूछा भी गया है, मल्टीपल टोपोलॉजी के कलेक्शन से कौन सी टोपोलॉजी क्रिएट होती है, या दो या दो से अधिक नेटवर्क के कलेक्शन को कौन सी टोपोलॉजी कहा जाता है, वह होती है हाइब्रिड टोपोलॉजी। तो यहां पर हमने समझा टोपोलॉजी क्या होती है, टोपोलॉजी कौन कौन सी होती है, किस टोपोलॉजी की क्या विशेषता होती है। टोपोलॉजी का एक क्वेश्चन पेपर में जरूर पूछा जाता है, आपको टोपोलॉजी के नाम याद रखने हैं क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन यही बनता है कि निम्न में से कौन सी एक टोपोलॉजी नहीं है। तो छह प्रकार की टोपोलॉजी होती है, हमने सभी टोपोलॉजी के डायग्राम से उनकी वर्किंग को भी समझा। तो अभी तक हमने नेटवर्क क्या है यह समझा, नेटवर्क के कंपोनेंट को समझा, नेटवर्क के टाइप्स को समझा और अभी हमने समझा नेटवर्क टोपोलॉजी को। देखते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक को। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल को हमने बेसिकली आज की वीडियो में ही समझा है कि प्रोटोकॉल सेट ऑफ रूल्स होता है। प्रोटोकॉल क्या होता है? Set of rules. जब भी नेटवर्क में कोई कम्युनिकेशन किया जाता है, कोई सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है, तो उसको सही तरीके से करने के लिए, प्रॉपरली करने के लिए कुछ नियम कानून यूज किए जाते हैं जिन्हें कहा जाता है प्रोटोकॉल। एक प्रोटोकॉल का क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा जाता है, प्रोटोकॉल क्या है? प्रोटोकॉल होते हैं सेट ऑफ रूल्स, नियमों के समूह को प्रोटोकॉल कहा जाता है। ऐसे नियम जिनका उपयोग कंप्यूटर नेटवर्क में सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए किया जाता है उन्हें कहा जाता है प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल से कई प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। अभी हम प्रोटोकॉल का इंट्रोडक्शन समझ रहे हैं, इसके बाद हम कुछ इंपोर्टेंट प्रोटोकॉल और उनके फुल फॉर्म भी समझने वाले हैं। तो प्रोटोकॉल क्या होता है?
प्रोटोकॉल कुछ रूल्स का सेट होते हैं जिनका उपयोग किसी नेटवर्क में कम्युनिकेशन करने के लिए किया जाता है। प्रोटोकॉल कुछ रूल्स के सेट होते हैं और यह रूल्स नेटवर्क में सही तरीके से कम्युनिकेशन करने के लिए यूज किए जाते हैं। यहां पर हम इसको एक डायग्राम से भी समझ सकते हैं। यह एक सेंडर है, सेंडर मतलब जो इंफॉर्मेशन को सेंड करेगा। यहां पर एक रिसीवर है, रिसीवर मतलब जो सेंड होने वाली इंफॉर्मेशन को रिसीव करेगा, प्राप्त करेगा। इन दोनों को आपस में कम्युनिकेशन करना है। कम्युनिकेशन करना है मतलब सूचनाओं का आदान प्रदान करना है, तो इनको कुछ रूल्स भी फॉलो करने होंगे। वही रूल्स क्या कहलाते हैं? प्रोटोकॉल कहलाते हैं। प्रोटोकॉल फॉर एग्जाम्पल, आप अभी हमारी जो वीडियो देख रहे हैं, यहां पर भी तो एक कम्युनिकेशन हो रहा है। यहां पर हम सेंडर हैं, आप रिसीवर हैं। हमने कोई इंफॉर्मेशन, कोई मैसेज आपके पास सेंड कर दिया है जिसको आप रिसीव कर रहे हैं और हमारी वीडियो को देख रहे हैं। अब जब आपका और हमारा कम्युनिकेशन हो रहा है तो इसमें भी कुछ रूल्स हैं। रूल्स क्या हैं कि आपके पास भी इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, किस स्पीड से इंटरनेट कनेक्टिविटी होनी चाहिए, साथ ही साथ हमने आपको जो यहाँ पर एक्सप्लेन किया है उसकी स्पीड भी लिमिट में होनी चाहिए, आपको हमारी लैंग्वेज समझ में आनी चाहिए, आपको जो हम एग्जाम्पल दे रहे हैं वह समझ में आना चाहिए, तभी तो प्रॉपर कम्युनिकेशन हो पाएगा। यदि कम्युनिकेशन करने के कुछ नियम डिसाइड नहीं किए जाएंगे तो कम्युनिकेशन होना पॉसिबल नहीं है। यदि हम किसी ऐसी लैंग्वेज में आपको यह सभी टॉपिक एक्सप्लेन करें जो आपको समझ में ही ना आए तो कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगा। मतलब प्रॉपर एक लैंग्वेज होनी चाहिए, प्रॉपर एक स्पीड होनी चाहिए, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन होना चाहिए, प्रॉपर एग्जाम्पल होने चाहिए, तभी तो आपका और हमारा कम्युनिकेशन हो पा रहा है। तो कोई भी कम्युनिकेशन करने के लिए कुछ नियम कानून जरूर यूज किए जाते हैं, उन्हीं नियम कानून को बोला गया है प्रोटोकॉल। तो अभी हमने यह जाना कि प्रोटोकॉल क्या होता है। अब हम जानने वाले हैं कि कौन-कौन से प्रोटोकॉल होते हैं और उनके क्या फुल फॉर्म होते हैं, क्योंकि प्रोटोकॉल के फुल फॉर्म से कई प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहां पर हमने कुछ इंपोर्टेंट प्रोटोकॉल के नाम लिखे हैं और उनके फुल फॉर्म भी टाइप करे हैं। आपको इनके फुल फॉर्म जरूर याद कर लेना है क्योंकि कई बार पेपर में इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला प्रोटोकॉल है हमारा टीसीपी। टीसीपी जिसका फुल फॉर्म क्या होता है? Transmission control protocol. TCP जिसका फुल फॉर्म क्या है? Transmission control protocol. यह प्रोटोकॉल नेटवर्क में ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता है, ट्रांसमिशन को कंट्रोल करता है मतलब कम्युनिकेशन की कंट्रोलिंग करता है। टीसीपी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। दूसरा प्रोटोकॉल कौन सा है? आईपी। आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Internet protocol. Internet protocol. TCP का फुल फॉर्म है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, जबकि आईपी का फुल फॉर्म है इंटरनेट प्रोटोकॉल। यूडीपी, यूडीपी का फुल फॉर्म क्या है? User datagram protocol. User datagram protocol, user datagram protocol UDP का फुल फॉर्म है। यह एक कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होता है। कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल आपको याद रखना है, यूडीपी एक कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल है, जबकि टीसीपी एक कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है। कनेक्शन ओरिएंटेड है टीसीपी, जबकि कनेक्शन लेस है यूडीपी। कनेक्शन लेस का मतलब क्या है? डेटा को ट्रांसफर करने से पहले यूडीपी प्रोटोकॉल कनेक्शन को चेक नहीं करता है, मतलब डेटा को भेजने की गारंटी नहीं देता है, जबकि टीसीपी डेटा को भेजने से पहले कनेक्शन को चेक करता है। जब कनेक्शन क्रिएट हो जाता है उसके बाद डेटा को ट्रांसफर किया जाता है। टीसीपी डेटा को ट्रांसफर करने की गारंटी देता है, जबकि यूडीपी डेटा को ट्रांसफर करने की गारंटी नहीं देता है। नेक्स्ट प्रोटोकॉल है हमारा एचटीटीपी। एचटीटीपी इसका फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol. Hyper text transfer protocol. HTTP का नया वर्जन भी आ गया है एचटीटीपीएस, जिसका फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol secure. Hyper text transfer protocol secure. HTTP का फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol. HTTPS का फुल फॉर्म है hyper text transfer protocol secure. Next protocol है एफटीपी। एफटीपी का एक क्वेश्चन cpct के पेपर में जरूर पूछा जा रहा है। एफटीपी प्रोटोकॉल के कई क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एक तो पूछा जाता है एफटीपी क्या है, एफटीपी एक प्रोटोकॉल है। एफटीपी का फुल फॉर्म क्या है? File transfer protocol. File transfer protocol. FTP का फुल फॉर्म क्या है? File transfer protocol. FTP का यूज नेटवर्क में किसी फाइल को शेयर करने के लिए या किसी फाइल को ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है। नेटवर्क में किसी फाइल को शेयर करने के लिए या ट्रांसफर करने के लिए एफटीपी प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। एफटीपी अपलोड और डाउनलोड की सुविधा देता है। अपलोड का मतलब है क्लाइंट कंप्यूटर की किसी फाइल को सर्वर कंप्यूटर पर भेजना। जब हम क्लाइंट कंप्यूटर से किसी फाइल को सर्वर कंप्यूटर पर भेजते हैं तो उसे कहा जाता है अपलोड, और जब हम सर्वर कंप्यूटर से किसी फाइल को क्लाइंट कंप्यूटर पर लाते हैं तो उसे कहा जाता है डाउनलोड। डाउनलोड और अपलोड एफटीपी प्रोटोकॉल के द्वारा होते हैं। अपलोड मतलब है क्लाइंट कंप्यूटर की फाइल को सर्वर पर भेजना और सर्वर की फाइल को क्लाइंट पर लाना मतलब डाउनलोड करना। एफटीपी का एक क्वेश्चन पेपर में पूछा जा रहा है। नेक्स्ट प्रोटोकॉल है एसएमटीपी। एसएमटीपी जिसका फुल फॉर्म है simple mail transfer protocol. Simple mail transfer protocol, और इस प्रोटोकॉल का यूज ईमेल के साथ किया जाता है। एसएमटीपी का फुल फॉर्म है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। इस प्रोटोकॉल का यूज ईमेल के साथ किया जाता है। एक सर्वर से दूसरे सर्वर पर ईमेल को भेजने के लिए एसएमटीपी प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। नेक्स्ट प्रोटोकॉल है पॉप। पॉप पीओपी जिसका फुल फॉर्म होता है post office protocol. Post office protocol, यह प्रोटोकॉल भी ईमेल के साथ यूज किया जाता है। एस और पॉप दोनों ही ईमेल के साथ यूज होने वाले प्रोटोकॉल हैं। नेक्स्ट प्रोटोकॉल है हमारा डीएचसीपी। डीएचसीपी का फुल फॉर्म क्या है? Dynamic host configuration protocol, dynamic host configuration protocol. Next protocol है हमारा DNS. DNS domain name system, domain name system. DNS का फुल फॉर्म क्या है? Domain name system. Next protocol है हमारा एसएनएमपी। एसएनएमपी जिसका फुल फॉर्म क्या है? Simple network management protocol, simple network management protocol. तो पहले हमने यह समझा कि प्रोटोकॉल क्या होता है, उसके बाद हमने कुछ इंपोर्टेंट प्रोटोकॉल के नाम और उनके फुल फॉर्म को जाना। अभी कुछ और हमारे इंपोर्टेंट प्रोटोकॉल हैं जिनके फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, उनको देखते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड पर। यहां पर कुछ और प्रोटोकॉल हैं जिनके फुल फॉर्म आपको जरूर पता होना चाहिए। नेक्स्ट प्रोटोकॉल है हमारा एआरपी। एआरपी का फुल फॉर्म क्या होता है? Address resolution protocol, address resolution protocol. ARP का फुल फॉर्म क्या है? Address resolution protocol. Next है हमारा आरटीपी प्रोटोकॉल। आरटीपी, आरटीपी का फुल फॉर्म क्या है? Real time transport protocol, real time transport protocol. RTP का फुल फॉर्म क्या है? Real time transport protocol. Next protocol है आईआरसी। आईआरसी इसका फुल फॉर्म है internet relay chat, internet relay chat. IRC का फुल फॉर्म है इंटरनेट रिले चैट। नेक्स्ट है एसएफटीपी। एसएफटीपी जिसका फुल फॉर्म है secure file transfer protocol, secure file transfer protocol. अगला प्रोटोकॉल है आरपीसी। आरपीसी जिसका फुल फॉर्म है remote procedure call, remote procedure call. RPC एक प्रोटोकॉल है जिसका फुल फॉर्म है रिमोट प्रोसीजर कॉल। अगला प्रोटोकॉल है हमारा पीपीपी। पीपीपी का फुल फॉर्म है point to point protocol. PPP मतलब ट्रिपल पी का फुल फॉर्म है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल। अगला प्रोटोकॉल है एसएसएच। एसएसएच का फुल फॉर्म है secure socket shell, secure socket shell. Next protocol है एनटीपी। एनटीपी का फुल फॉर्म है network time protocol, network time protocol. अगला प्रोटोकॉल है आरडीपी। आरडीपी मतलब remote desktop protocol, remote desktop protocol. Last protocol है हमारा आईसीएमपी। आईसीएमपी जिसका फुल फॉर्म है internet control message protocol, internet control message protocol. तो यह हमने कुछ इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल जाने और उनके फुल फॉर्म जाने, क्योंकि पेपर में कई बार इनसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि यह किस प्रकार का प्रोटोकॉल है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, या हमसे किसी प्रोटोकॉल का नाम दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है यह किसका एग्जाम्पल है। तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो प्रोटोकॉल हैं उनके नाम जरूर याद रखने हैं और साथ ही साथ उनके फुल फॉर्म भी याद कर लेने हैं। अभी तक हमने आज की वीडियो में कंप्यूटर नेटवर्क क्या है यह जाना, नेटवर्क के कौन-कौन से कंपोनेंट है यह जाना, नेटवर्क के टाइप्स समझे, टोपोलॉजी समझी और अभी हमने समझे नेटवर्क में यूज होने वाले प्रोटोकॉल को। अब हम देखते हैं आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है। नेक्स्ट टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह टॉपिक है आईपी एड्रेस से संबंधित। आईपी एड्रेस से संबंधित cpct exam के लिए आईपी टॉपिक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि आईपी टॉपिक से कई प्रकार के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। यहां पर आपको आईपी टॉपिक को बहुत जरूरी है समझना क्योंकि पेपर में आईपी टॉपिक से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। हमने आईपी का फुल फॉर्म तो आज देखा, इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है जो कि एक प्रोटोकॉल है, लेकिन आपको आईपी टॉपिक से संबंधित अब यहां पर समस्त प्रकार की जानकारी प्राप्त होने वाली है। इस, इस स्लाइड पर और इसके अगली स्लाइड पर, मतलब नेक्स्ट स्लाइड पर आपको जो जानकारी प्राप्त होगी वह आईपी टॉपिक से संबंधित होगी, जो कि cpct paper के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको यहां पर आईपी से संबंधित कई प्रकार के क्वेश्चन तैयार करने मिलने वाले हैं। सबसे पहला पॉइंट हमने लिखा है, आईपी का full form internet protocol address होता है। मतलब आईपी एड्रेस का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस होता है। आईपी का फुल फॉर्म तो है इंटरनेट प्रोटोकॉल और आईपी एड्रेस क्या हो गया? इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस होता है। तो आईपी का फुल फॉर्म याद रखना है, इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। आईपी का फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है और आईपी एड्रेस मतलब internet protocol address. IP address को लॉजिकल एड्रेस भी कहा जाता है, आपको ध्यान रखना है। आईपी एड्रेस को क्या भी कहा जाता है? लॉजिकल एड्रेस भी कहा जाता है। कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है आईपी एड्रेस को किस नाम से भी जाना जाता है, तो आईपी एड्रेस को लॉजिकल एड्रेस भी कहा जाता है। आईपी का फुल फॉर्म क्या है? Internet protocol. IP address मतलब internet protocol address. IP address का दूसरा नाम क्या होता है? Logical address. तीसरा पॉइंट क्या है? आईपी एड्रेस एक यूनिक नंबर होता है जिसके माध्यम से किसी डिवाइस को नेटवर्क में आइडेंटिफाई किया जाता है। यह पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। आईपी एड्रेस होता क्या है? आईपी एड्रेस प्रत्येक कंप्यूटर का एक यूनिक नंबर होता है जिसके द्वारा उस कंप्यूटर को नेटवर्क में या इंटरनेट में पहचाना जाता है। यह क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा जा चुका है कि किसी कंप्यूटर को नेटवर्क में किसके द्वारा पहचाना जाता है। किसी कंप्यूटर को नेटवर्क में या इंटरनेट में उसके आईपी एड्रेस के द्वारा ही पहचाना जाता है। आईपी एड्रेस एक यूनिक नंबर होता है, एक यूनिक एड्रेस होता है जिसके द्वारा किसी कंप्यूटर को नेटवर्क में पहचाना जाता है। और इंटरनेट से कनेक्ट होने के लिए या नेटवर्क से कनेक्ट होने के लिए प्रत्येक कंप्यूटर का आईपी एड्रेस होना आवश्यक होता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है?
आईपी एड्रेस के प्रत्येक पार्ट को डॉट सिंबल से सेपरेट किया जाता है। आईपी एड्रेस के प्रत्येक पार्ट को डॉट सिंबल से सेपरेट किया जाता है। आप देख सकते हैं हमें एक एग्जाम्पल में आईपी एड्रेस दिया गया है, एग्जाम्पल में, जिसके हर भाग को डॉट से सेपरेट किया गया है। कोई भी आईपी एड्रेस जब बनता है तो उसके प्रत्येक पार्ट को डॉट से सेपरेट किया जाता है, मतलब अलग किया जाता है। आईपी एड्रेस में नंबर की रेंज 0 से 255 तक हो सकती है। यहां पर यह जो नंबर लिखे गए हैं इनकी रेंज कहां से कहां तक हो सकती है? 0 से 255 तक। आईपी मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, जिसे आईपी एड्रेस कहते हैं, और आईपी एड्रेस का दूसरा नाम होता है लॉजिकल एड्रेस। आईपी एड्रेस होता क्या है? यह एक यूनिक नंबर होता है जिसके द्वारा किसी कंप्यूटर को नेटवर्क में पहचाना जाता है। आईपी एड्रेस के प्रत्येक पार्ट को डॉट सिंबल से अलग किया जाता है, सेपरेट किया जाता है। आईपी एड्रेस में जो नंबर होते हैं उनकी रेंज 0 से 255 तक हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है, आईपी एड्रेस को आईएएनए मतलब इंटरनेट असाइंड नंबर अथॉरिटी के द्वारा असाइंड किया जाता है। जो आईपी एड्रेस दिया जाता है वह एक अथॉरिटी देती है जिसका नाम क्या है? आईएएनए, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेट असाइंड नंबर अथॉरिटी। जो भी आईपी एड्रेस असाइन किए जाते हैं वह कौन सी अथॉरिटी करती है? IANA, internet assigned number authority के द्वारा आईपी एड्रेस को असाइन किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आपको याद करना है, आईपी एड्रेस की 5 क्लास होती हैं। कई बार पेपर में इसका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, आईपी एड्रेस की कितनी क्लास होती हैं? तो आईपी एड्रेस की 5 क्लास होती हैं जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक होती हैं। आईपी एड्रेस की टोटल 5 क्लास होती हैं जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक होती हैं। आईपी एड्रेस की क्लास को हम नेक्स्ट स्लाइड पर डिटेल में समझने वाले हैं। अभी हमने आईपी और आईपी एड्रेस का इंट्रोडक्शन समझा। आईपी एड्रेस का फुल फॉर्म क्या है? Internet protocol address. IP address को लॉजिकल एड्रेस भी कहा जाता है। आईपी एड्रेस प्रत्येक कंप्यूटर का एक यूनिक नंबर होता है जिसके द्वारा उस कंप्यूटर को नेटवर्क में पहचाना जाता है। आईपी एड्रेस के प्रत्येक पार्ट को डॉट सिंबल से सेपरेट किया जाता है। आईपी एड्रेस में नंबर की रेंज 0 से 255 तक हो सकती है और आईपी एड्रेस असाइन करती है आईएएनए नाम की एजेंसी, इसका फुल फॉर्म है इंटरनेट असाइंड नंबर अथॉरिटी। और आईपी एड्रेस की 5 क्लास होती हैं जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक होती हैं। यहां पर हमने एक एग्जाम्पल में आईपी एड्रेस लिखा है जो कि एग्जाम्पल के लिए लिया गया है, सैंपल आईपी एड्रेस है। आप देख सकते हैं इस आईपी एड्रेस में 4 भाग हैं। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। हर भाग में कुछ नंबर लिखे गए हैं। इन नंबर की रेंज 0 से 255 तक होती है और हर भाग को डॉट से सेपरेट किया जाता है। यह केवल एक सैंपल या एग्जाम्पल के लिए लिया गया आईपी एड्रेस है। अभी हमने आईपी एड्रेस क्या होता इसका इंट्रोडक्शन समझा। अब आपको दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट जरूर याद रखने हैं। आईपी प्रोटोकॉल के दो वर्जन होते हैं। आईपी प्रोटोकॉल के दो वर्जन होते हैं। आईपी प्रोटोकॉल के दो वर्जन होते हैं। एक होता है IP protocol version 4, IP protocol version 4, एक होता है IP protocol version 6। IP protocol के दो वर्जन होते हैं, एक होता है आईपी प्रोटोकॉल वर्जन 4, एक होता है IP protocol version 6। IP protocol version 4 में आईपी एड्रेस की साइज 32 बिट्स होती है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है आईपी प्रोटोकॉल के कितने वर्जन होते हैं, तो आईपी प्रोटोकॉल के दो वर्जन होते हैं। एक होता है आईपी प्रोटोकॉल वर्जन 4 मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4, दूसरा होता है आईपी प्रोटोकॉल वर्जन 6 मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6। आपसे पूछा जा सकता है आईपी वर्जन 4 में आईपी एड्रेस की साइज कितने बिट की होती है, तो आईपी वर्जन 4 में आईपी एड्रेस की साइज होती है 32 बिट्स, जबकि आईपी प्रोटोकॉल वर्जन 6 में आईपी एड्रेस की साइज होती है 128 बिट। यहां पर हमने आईपी का इंट्रोडक्शन समझा, आईपी एड्रेस का एक एग्जाम्पल देखा और आईपी प्रोटोकॉल के दो वर्जन जाने। आईपी मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, आईपी एड्रेस मतलब प्रत्येक कंप्यूटर का एक यूनिक नंबर जिसके द्वारा उस कंप्यूटर को नेटवर्क में पहचाना जाता है। आईपी एड्रेस को लॉजिकल एड्रेस भी कहा जाता है। आईपी एड्रेस में जो नंबर होते हैं वो 0 से 255 तक होते हैं। आईपी एड्रेस को आई ए एन ए के द्वारा असाइन किया जाता है। आईपी एड्रेस की 5 क्लास होती हैं जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक होती हैं। आईपी प्रोटोकॉल के दो वर्जन होते हैं, आईपी प्रोटोकॉल वर्जन 4 जिसमें आईपी एड्रेस की साइज होती है 32 बिट्स और आईपी प्रोटोकॉल वर्जन 6 जिसमें आईपी एड्रेस की साइज होती है 128 बिट्स। अभी हमने आईपी और आईपी प्रोटोकॉल के वर्जन को समझा। अब हम समझने वाले हैं आईपी एड्रेस की क्लास को, आईपी एड्रेस की क्लास को। तो यहां पर हमने आईपी एड्रेस की क्लास को लिखा है, साथ ही साथ उनकी रेंज को लिखा है, क्योंकि कई बार पेपर में आईपी एड्रेस की क्लास से एक दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपको एक क्वेश्चन तो सबसे पहले तैयार कर लेना है कि आईपी एड्रेस की केवल 5 क्लास होती है, 5 क्लास। कई बार पेपर में पूछ लिया जाता है आईपी एड्रेस की कितनी क्लास होती है, तो आईपी एड्रेस की 5 ही क्लास होती हैं, जो कि class A, class B, class C, class D और क्लास ई होती हैं। आईपी एड्रेस की 5 क्लास हैं जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक होती हैं। एक दो बार पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है आईपी एड्रेस की कितनी क्लास होती है, 5 होती हैं। कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है निम्न में से कौन आईपी एड्रेस की वैलिड क्लास नहीं है। आपको क्लास ए नाम दिया जाएगा, क्लास बी नाम दिया जाएगा, क्लास सी नाम दिया जाएगा और एक दे दिया जाएगा क्लास पी।
तो आईपी एड्रेस की पांच ही क्लास हैं जो कि ए से लेकर कहां तक हैं, ई तक हैं, यह आपको याद रखना है। साथ ही साथ हर क्लास की आपको रेंज याद कर लेनी है। रेंज जो क्लास ए का आईपी एड्रेस होगा उसकी रेंज कहां से कहां तक होगी, जीरो से लेकर 126 तक। जीरो से 126 तक रेंज कौन से आईपी एड्रेस की होती है, क्लास ए आईपी एड्रेस की। जबकि क्लास बी के आईपी एड्रेस की रेंज क्या होगी, 128 से लेकर एक सौ इक्यानवे तक, 128 से लेकर एक सौ इक्यानवे तक। क्लास सी के आईपी एड्रेस की रेंज क्या होगी, एक सौ बानवे से लेकर 223 तक। क्लास डी के आईपी एड्रेस की रेंज कहां से कहां तक होगी, 224 से लेकर दो सौ उनतालीस तक। क्लास ई के आईपी एड्रेस की रेंज कहां से कहां तक होगी, 240 से लेकर 255 तक। आईपी एड्रेस की पांच क्लास हैं जो कि क्लास ए से लेकर क्लास ई तक हैं। हर क्लास की अपनी एक रेंज है। क्लास ए की रेंज कहां से कहां तक है, जीरो से 126 तक। क्लास बी की रेंज कहां से कहां तक है, 128 से एक सौ इक्यानवे तक। क्लास सी की रेंज कहां से कहां तक है, एक सौ बानवे से लेकर 223 तक। क्लास डी की रेंज कहां से कहां तक है, 224 से लेकर दो सौ उनतालीस तक। और क्लास ई की रेंज कहां से कहां तक है, 240 से 255 तक। आप देखेंगे यहां 127 नहीं था, 128 डायरेक्ट आ गया था, तो 127 जो है यह कहलाता है loop back address. Loop back address जो 127 नंबर की रेंज है वह यूज होती है लूप बैक एड्रेस में, जो कि नेटवर्क में टेस्टिंग पर्पस से यूज किया जाता है, नेटवर्क को टेस्ट करने के लिए यूज किया जाता है। तो आपको याद रखना है नेटवर्क आईपी एड्रेस की पांच क्लास हैं, क्लास ए से लेकर क्लास ई तक। हर क्लास की आपको रेंज जरूर याद करनी है, क्योंकि कई बार पेपर में इन रेंज से भी क्वेश्चन बनता है। जैसे आपको एक एग्जाम्पल में आईपी एड्रेस दे दिया गया one nine two one zero one two. यह केवल एक सैंपल आईपी एड्रेस हमने एग्जाम्पल के लिए लिया है। यहां पर आपको इस प्रकार का कोई एक आईपी एड्रेस दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा यह किस क्लास का आईपी एड्रेस है। आपको एक आईपी एड्रेस दिया गया है और आपको बताना है यह किस क्लास का आईपी एड्रेस है। आपको कोई भी आईपी एड्रेस यदि दिया जाएगा और आपको उसकी क्लास पता करनी है तो आपको शुरुआत का यह नंबर देखना है। यह नंबर शुरुआत में नंबर क्या दिया गया है, 192। 192 को आप देखो कौन सी रेंज में आ रहा है, 192, 192। यह किस क्लास का आईपी एड्रेस कहलाएगा, सी क्लास का आईपी एड्रेस। आपको यदि कोई आईपी एड्रेस दिया जाता है और आपसे उसकी क्लास पूछी जाती है तो आपको उसकी रेंज याद होनी चाहिए क्लास की। आप पता कर लोगे कौन सी क्लास का आईपी एड्रेस है। मान लो आपको एक आईपी एड्रेस दे दिया जाता है, फॉर एग्जाम्पल 125।
dot one zero one one two. अब आपसे पूछा जाएगा इस आईपी एड्रेस की क्लास बताइए कौन सी है, तो आपको पहले शुरुआत में जो नंबर दिए गए हैं इनको मैच करना है रेंज से। यहां पर दिया गया है 125 और 0 से लेकर 126 तक की रेंज कौन से आईपी एड्रेस की क्लास की है, क्लास ए की। तो यह हो जाएगा क्लास ए का आईपी एड्रेस, यह हो जाएगा क्लास सी का आईपी एड्रेस। आपको रेंज जरूर याद करनी पड़ेगी क्योंकि एक दो बार पेपर में ऐसे क्वेश्चन भी आए हैं जिसमें आपको आईपी एड्रेस दिया गया है जिसकी आपको क्लास बतानी है। तो यहां पर हमने समझा आईपी एड्रेस क्या होता, आईपी प्रोटोकॉल क्या होता और आईपी एड्रेस की कौन-कौन सी क्लास होती हैं। अब हम आज की वीडियो का नेक्स्ट टॉपिक समझने वाले हैं। देखते हैं आज का नेक्स्ट टॉपिक क्या है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ट्रांसमिशन मोड। ट्रांसमिशन मोड जिसे कम्युनिकेशन मोड भी कहा जाता है। ट्रांसमिशन मोड या कम्युनिकेशन मोड, ट्रांसमिशन मोड या कम्युनिकेशन मोड, यह हमें अब समझना है। आज की वीडियो का नेक्स्ट टॉपिक है ट्रांसमिशन मोड या कम्युनिकेशन मोड। ट्रांसमिशन मोड या कम्युनिकेशन मोड क्या होता है यह हम समझ लेते हैं। पहले एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक डेटा को ट्रांसफर करने के लिए ट्रांसमिशन मोड का उपयोग किया जाता है। एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर जब डेटा भेजा जाएगा तो वह कैसे भेजा जाएगा, किस प्रकार से भेजा जाएगा, यह डिसाइड करते हैं ट्रांसमिशन मोड। मतलब दो कंप्यूटर जब आपस में सूचनाओं का आदान प्रदान करेंगे तो किस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान होगा, यह डिसाइड करते हैं ट्रांसमिशन मोड। ट्रांसमिशन मोड मतलब किस डायरेक्शन में, किस दिशा में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाएगा, यह डिसाइड करते हैं ट्रांसमिशन मोड। हमने लिखा है एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक डेटा को ट्रांसफर करने के लिए ट्रांसमिशन मोड का यूज किया जाता है। दूसरा पॉइंट क्या लिखा है, ट्रांसमिशन मोड को कम्युनिकेशन मोड या कम्युनिकेशन मेथड भी कहा जाता है। ट्रांसमिशन मोड्स को, ट्रांसमिशन मोड को कम्युनिकेशन मोड या कम्युनिकेशन मेथड भी कहा जाता है। ट्रांसमिशन मोड को कम्युनिकेशन मोड या कम्युनिकेशन मेथड भी कहा जाता है। यह डिसाइड करते हैं कि नेटवर्क में किस डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाएगा। ट्रांसमिशन मोड तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के, simplex, half duplex, full duplex. Transmission mode को तीन भागों में बांटा गया है, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। ट्रांसमिशन मोड मतलब कम्युनिकेशन मोड या कम्युनिकेशन मेथड, जो कि यह डिसाइड करते हैं कि नेटवर्क में किस डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाएगा, यह डिसाइड करते हैं ट्रांसमिशन मोड या कम्युनिकेशन मोड, जो कि तीन प्रकार के होते हैं, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। अब हम एक एक ट्रांसमिशन मोड को डिटेल में समझने वाले हैं, वह भी विथ डायग्राम के। तो देखते हैं पहला ट्रांसमिशन मोड सिंप्लेक्स।
यहां पर सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन मोड को एक डायग्राम से समझाया गया है। आप पहले डायग्राम को समझें तो आपको इसका जो यूज है, इसकी जो थ्योरी है, वह ऑटोमेटिक समझ आ जाएगी। यहां पर आप देख सकते हैं एक सेंडर है, एक रिसीवर है, और सेंडर के साइड से ही केवल डेटा को भेजा जा रहा है, सेंडर के साइड से। यह कहलाता है सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन मोड या सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन। सिंप्लेक्स में आपको याद रखना है केवल सेंडर डेटा को सेंड करेगा और रिसीवर केवल डेटा को रिसीव करेगा। कभी भी सेंडर डेटा को रिसीव नहीं कर सकता है और कभी भी रिसीवर डेटा को सेंड नहीं कर सकता है। वह कहलाता है सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन या सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन मोड। सिंप्लेक्स में सेंडर केवल डेटा को सेंड करेगा और रिसीवर केवल डेटा को रिसीव करेगा। वह कहलाता है सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन या सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन मोड। अब हम इसकी थ्योरी पढ़ सकते हैं। यह एक यूनिडायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है। यह एक यूनिडायरेक्शनल, यूनिडायरेक्शनल मतलब एक ही दिशा में कम्युनिकेशन हो सकता है। दूसरा पॉइंट क्या लिखा है, सिंप्लेक्स को वन वे कम्युनिकेशन भी कहा जाता है। वन वे मतलब एक ही तरफ डेटा को भेजा जाता है, एक ही डायरेक्शन में डेटा को भेजा जाता है, यूनिडायरेक्शनल है, वन वे कम्युनिकेशन है। यह एक डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसफर करने के लिए उपयोग किया जाता है। सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन केवल वहां उपयोग होता है जहां पर हमें एक ही डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान करना होता है। लास्ट पॉइंट क्या लिखा है, सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन में सेंडर केवल डेटा को सेंड करता है और रिसीवर केवल डेटा को रिसीव करता है। यह तो हमने डायग्राम से ही समझा। सिंप्लेक्स एक सिंपल कम्युनिकेशन है जिसमें सेंडर केवल डेटा को सेंड करता है और रिसीवर केवल डेटा को रिसीव करता है। एक ही दिशा में सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, वह होता है सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन। इसका एग्जाम्पल है रेडियो और कीबोर्ड। रेडियो पर हम जो सॉन्ग सुनते हैं, जो न्यूज सुनते हैं, वह सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है, और कंप्यूटर में जो कीबोर्ड लगा होता है वह भी एक सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है। तो सिंप्लेक्स एक ऐसा कम्युनिकेशन है जिसमें केवल एक ही डायरेक्शन में, एक ही दिशा में सूचनाओं को भेजा जाता है। सेंडर केवल इंफॉर्मेशन को सेंड करता है और रिसीवर केवल सूचनाओं को प्राप्त करता है। यह कौन सा कम्युनिकेशन होता है? सिंप्लेक्स। अभी हमने पहला ट्रांसमिशन मोड समझा सिंप्लेक्स। अब हम दूसरा समझते हैं जो कि है half duplex. Half duplex communication में क्या होता है? हाफ डुप्लेक्स कम्युनिकेशन में आप देखें दोनों डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान हो सकता है। सिंप्लेक्स में केवल एक ही डायरेक्शन में हो रहा था, लेकिन हाफ डुप्लेक्स में दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान हो सकता है, लेकिन एट आ टाइम मतलब एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान हो सकता है। एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान हो सकता है। कौन से कम्युनिकेशन में? हाफ डुप्लेक्स में। सिंप्लेक्स में तो केवल एक ही डायरेक्शन में होता था, जबकि हाफ डुप्लेक्स में क्या होगा? दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान हो सकता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में हो सकता है। इसे अब हम थ्योरिकली भी समझ सकते हैं। यह एक टू वे डायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में कम्युनिकेशन किया जा सकता है। यह है तो टू वे डायरेक्शनल, मतलब दोनों दिशाओं में हम सूचनाओं का आदान प्रदान कर सकते हैं, लेकिन एक समय पर केवल एक ही दिशा में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाएगा। मतलब जब सेंडर मैसेज भेजेगा तो रिसीवर उसको रिसीव करेगा, और जब रिसीवर सेंड करेगा तो सेंडर उसे क्या करने लगेगा? रिसीव करने लगेगा। दोनों एक साथ नहीं कर सकते। हाफ डुप्लेक्स दोनों डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसफर करने की सर्विस प्रोवाइड करता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में डेटा ट्रांसफर किया जाता है। आप कर तो दोनों दिशाओं में सकते हो, लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सकता है। इसका एग्जाम्पल होता है वॉकी टॉकी। वॉकी टॉकी आपने देखा होगा, मैच में एम्पायर लिए रहते हैं, वह कहलाता है वॉकी टॉकी, जिसमें एक समय पर जब सेंडर मैसेज सेंड करता है तो रिसीवर रिसीव करता है, और जब रिसीवर सेंड करता है तो सेंडर उसको रिसीव कर लेता है। यह होता है हाफ डुप्लेक्स। सिंप्लेक्स में केवल एक ही डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान होता है। हाफ डुप्लेक्स में दोनों दिशाओं में हो सकता है, लेकिन एक समय पर केवल एक ही दिशा में होता है। अब आएगा हमारा लास्ट ट्रांसमिशन मोड, जो कि होता है फुल डुप्लेक्स। फुल डुप्लेक्स, इसका नाम ही है फुल डुप्लेक्स। फुल डुप्लेक्स मतलब दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान होगा और एक ही समय पर होगा। मतलब ऐसा ट्रांसमिशन मोड जो एक ही समय पर दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान करने की सुविधा प्रदान करता है, वह कहलाता है फुल डुप्लेक्स। एक ही समय पर दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान हो सकता है, जैसा कि आप टेलीफोन पर करते हैं, मोबाइल पर करते हैं। दोनों यूजर एक ही समय पर अपने मैसेज को सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, वह कहलाता है फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। इसमें क्या लिखा गया है? यह एक वाई डायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है। वाई डायरेक्शनल मतलब दोनों दिशाओं में सूचनाओं का आदान प्रदान होगा। एक समय पर दोनों डायरेक्शन में कम्युनिकेशन किया जा सकता है एक ही समय पर, एट अ टाइम दोनों डायरेक्शन में कम्युनिकेशन इसमें किया जा सकता है। फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन में सेंडर और रिसीवर एक साथ डेटा को सेंड और रिसीव कर सकते हैं। दोनों ही इंफॉर्मेशन को सेंड भी कर सकते हैं, दोनों ही रिसीव कर सकते हैं और एक साथ कर सकते हैं। यह कहलाता है फुल डुप्लेक्स। इसका एग्जाम्पल है टेलीफोन और मोबाइल, जहां पर यूजर एक साथ मैसेज को सेंड भी करते हैं और रिसीव भी करते हैं। उसी समय पर आप अपना मैसेज सेंड भी कर सकते हो, रिसीव भी कर सकते हो, आप अपनी बात बोल भी सकते हो और सुन भी सकते हो। वह कहलाता है फुल डुप्लेक्स। सिंप्लेक्स में केवल एक डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, हाफ डुप्लेक्स में दोनों डायरेक्शन में हो सकता है लेकिन एक समय पर केवल एक ही डायरेक्शन में होता है, जबकि फुल डुप्लेक्स में एक ही समय पर दोनों डायरेक्शन में सूचनाओं का आदान प्रदान किया जा सकता है। यह थे हमारे ट्रांसमिशन मोड। तो आज की वीडियो में हमने कंप्यूटर नेटवर्क क्या है यह जाना, कंप्यूटर नेटवर्क के कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं यह समझे, नेटवर्क के टाइप्स को समझा, प्रोटोकॉल को समझा, टोपोलॉजी को समझा, आईपी टॉपिक को समझा और साथ ही साथ ट्रांसमिशन मोड या कम्युनिकेशन मोड को समझा। मतलब यहां पर हमारा यह प्रयास था कि एक ही वीडियो में आपको कंप्यूटर नेटवर्क से संबंधित कुछ इंपोर्टेंट इंफॉर्मेशन दी जा सके। इन सब टॉपिक से पेपर में कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो हमारा यह प्रयास था कि एक ही वीडियो में आपके यह सभी टॉपिक कवर हो जाएं। यहां पर हमने नेटवर्क से संबंधित कई प्रकार के इंपोर्टेंट टॉपिक को समझा, साथ ही साथ कुछ इंपोर्टेंट क्वेश्चन भी तैयार करे। आप इन सभी टॉपिक को पढ़ें, समझें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।